हेलो your books, स्वागत है आप सभी का your books channel में, जहां पर आप देख सकते हैं complete book summaries. The personal MBA book summary in Hindi. Hello दोस्तों, the personal MBA आपको एक अच्छा व्यापारी बनना सिखाती है। यह किताब हर उस व्यक्ति के लिए बहुत उपयोगी है जो अपने बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं, लेकिन MBA कॉलेज में नहीं पढ़ना चाहते या अपने बिजनेस को अच्छे से संभालना चाहते हैं। इसे पढ़कर आप बिजनेस के बारे में सारी बातें जान सकते हैं। लेखक Josh Kaufman. Josh Kaufman एक अंतर्राष्ट्रीय लेखक, कारोबारी और एक मोटिवेटर हैं। इनकी दो किताबें the personal MBA और the first बीस आवर्स इंटरनेशनल बेस्ट सेलिंग किताबें हैं। उन्हें अमेजन ने बिजनेस एंड मनी पर एक बेस्ट सेलिंग राइटर का दर्जा दिया है। The personal MBA book summary in Hindi. क्या आपको भी बिजनेस करना है? पार्ट वन, बिजनेस शुरू करने के लिए आपको MBA की जरूरत नहीं है। क्या आपको भी लगता है कि एक सफल व्यापारी बनाने के लिए आपको किसी डिग्री की जरूरत है? अगर लगता है तो यह किताब पढ़ने के बाद नहीं लगेगा। इस किताब में एक अच्छे बिजनेस को शुरू करने से लेकर अपने प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाने तक की सारी बातें बताई गई हैं। इसे पढ़कर आप सीखेंगे कि किस तरह आप अपने बिजनेस को अच्छे से चला सकते हैं और किस तरह आप अपने प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचा सकते हैं। एक अच्छे व्यापार को चलाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, इस किताब में उन सभी के बारे में बताया गया है। इसे पढ़कर आप एक कामयाब बिजनेसमैन बन सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि बिजनेस स्कूल्स आपको बिजनेस करना सिखाते हैं तो आप गलत सोचते हैं। अगर आपसे कोई कहे कि वो MBA कर रहा है तो आपके मन में ख्याल आता होगा कि अब वो बहुत जल्दी ही एक कामयाब बिजनेसमैन बनने वाला है। क्या सच में सिर्फ एक MBA की डिग्री से कोई कामयाब बिजनेसमैन बन जाता है? आइए देखते हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि आखिर लोग ऐसा क्यों सोचते हैं कि MBA कर लेने से वे एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। इसकी असल वजह है MBA की फीस। अगर एक अच्छे MBA इंस्टीट्यूट की फीस पर नजर डालें तो पता चलता है कि वहां एक साल की फीस लाखों रुपए में है। और अगर हम हॉस्टल फीस और दूसरी प्रोजेक्ट फीस को भी इनमें जोड़ कर दें तो ये तो ये काफी ज्यादा हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि सारे MBA स्कूल्स इतने महंगे नहीं होते होंगे। आप सही सोच रहे हैं, लेकिन कई MBA छात्र लाखों रुपए का एजुकेशन लोन भी ले लेते हैं।
जब इतने सारे लोग MBA करने के लिए इतना सारा पैसा लगा रहे हैं तो ज़रूर MBA कर लेने से हम एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाएँगे। ऐसा सोचना भी बेवकूफ़ी है। क्यों? सबसे पहले तो हम दुनिया भर के ऑल टाइम टॉप बिजनेसमैन में पर नज़र डालते हैं। अगर हम Henry Ford, Bill Gates, Steve Jobs, Jeff Bezos, Robert Kiyosaki, Mark Zuckerberg जैसे बिजनेसमैन को देखें तो हम पाएँगे कि इनके पास कोई MBA की डिग्री नहीं है। फिर भी ये दुनिया के टॉप बिजनेसमैन हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में की गई एक स्टडी की माने तो एक MBA डिग्री और एक कामयाब बिजनेसमैन के बीच कोई संबंध नहीं पाया गया। MBA में टॉप करने वाले ज्यादातर स्टूडेंट्स एक अच्छे बिजनेसमैन नहीं बन पाए। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अगर एक MBA डिग्री आपको सफलता नहीं दिलवा सकती तो आपको सफलता कैसे मिलेगी? आप वही बिजनेस शुरू करें जिसमें आपको इंटरेस्ट हो। अगर आप एक कामयाब कंपनी खोलना चाहते हैं तो आपको उस चीज की कंपनी खोलनी होगी जिसमें आपको इंटरेस्ट हो। आप वो मत करिए जो सब कर रहे हैं। आप वो करिए जिसमें आपको इंटरेस्ट है। जैसा कि आप देख ही रहे होंगे कि आज की टॉप कामयाब कंपनियां जैसे माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, फेसबुक और अमेजन हैं। क्या आपको इन सभी में कोई एक कॉमन चीज दिख रही है? ये सभी कंपनियां आईटी कंपनियां हैं। अगर आप सोचें कि आईटी कंपनियां ही कामयाब होती हैं और आपको भी आईटी कंपनी खोलनी चाहिए तो आप जरूर खोलिए, लेकिन तभी जब आपको आईटी में इंटरेस्ट हो। अगर आपको आईटी में इंटरेस्ट नहीं है तो आप इस कंपनी को संभाल नहीं पाएंगे। किसी भी कंपनी के खुलने के बाद उसे सेट करने में कुछ समय और बहुत सारी मेहनत लगती है। उसमें कुछ फैसले लेने पड़ते हैं जो आप तभी ले पाएंगे जब आप दिल से उस बिजनेस को चला रहे हों। शुरुआत में ज्यादा पैसे नहीं आते और मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है। अगर आप सिर्फ पैसों के लिए ही बिजनेस कर रहे हैं तो आपका बिजनेस बहुत जल्द ही फ्लॉप होने वाला है, इसलिए आप भीड़ के साथ मत भेजिए और वो कीजिए जिसमें आपको इंटरेस्ट हो। अगर आपको अपने बिजनेस से लगाव होगा तो आप उस बिजनेस को ज्यादा समय और मेहनत देंगे। अगर आपको गाड़ियों में दिलचस्पी है तो आप गाड़ियों की कंपनी खोलिए। ऐसे में आप अपने कस्टमर्स की ज़रूरतों को करीब से पहचान कर उसे पूरा करने की कोशिश करेंगे। आपको अपने फैसलों पर भरोसा होगा और आपके अंदर समय समय पर नए नए आइडियाज आते रहेंगे। तो एक कामयाब बिजनेस चलाने के लिए सबसे पहले आपको उसमें इंटरेस्ट होना चाहिए। अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है तो आप सिर्फ पैसों के लिए बिजनेस मत चलाइए। कर्ज लेना रिस्की तो है, पर अगर सही तरह से इस्तेमाल किया जाए तो ये आपको ऊंचाइयों पर ले जा सकता है।
अब जब आपने अपने इंटरेस्ट का बिजनेस चुन ही लिया है तो आप अपना बिजनेस शुरू करने के बारे में सोच रहे होंगे, लेकिन आपके मन में अब भी बहुत से सवाल उठ रहे होंगे, जैसे कि बिजनेस को शुरू करने के लिए पैसे कहाँ से लाएं। बड़े से बड़े बिजनेसमैन ने जब अपना बिजनेस शुरू किया है तब उसे भी पैसों की कमी पड़ी है। इससे एक बात तो तय है कि जरूरी नहीं कि आपके पास बिजनेस शुरू करते वक्त ज्यादा पैसे हों। तो आप सो का इंतजाम कहाँ से करेंगे? एक शब्द में इसका जवाब है उधार। उधार एक ऐसी चीज है तो आपके फायदे या नुकसान को बढ़ा देती है। कैसे? मान लीजिए कि आपको म्यूजिक में इंटरेस्ट है। आपके दिमाग में एक ऐसा म्यूजिकल डिवाइस आया जो कि लोगों को बहुत पसंद आ सकता है। आपने अपना बिजनेस शुरू करने के लिए 50 लाख रुपए उधार लिए और अपना बिजनेस शुरू कर दिया। अब दो बातें हो सकती हैं। अगर आपका बिजनेस बहुत सफल रहा और लोगों को वाकई आपकी म्यूजिकल डिवाइस पसंद आई तो आप कुछ महीनों में ही अपने सारे कर्ज से छुटकारा पाकर अमीर बन सकते हैं। आपने एक कामयाब कंपनी खोली जिसमें आपका अपना एक भी रुपया नहीं लगा। लेकिन अगर आपकी डिवाइस लोगों को पसंद नहीं आई तो आपकी कंपनी फ्लॉप हो सकती है और आप 50 लाख रुपए के कर्ज में जा सकते हैं। तो इससे आपको ये सबक मिलता है कि उधार लेने से आप बहुत जल्दी और बहुत आसानी से या तो अमीर बन सकते हैं या तो कर्ज में डूब सकते हैं। इसलिए आप इसका इस्तेमाल सोच समझ कर करें। आपके प्रोडक्ट से लोगों की ज़रूरतें पूरी होनी चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है कि आपके प्रोडक्ट और लोगों की ज़रूरतों में एक कनेक्शन हो। अगर ऐसा नहीं है तो आपका प्रोडक्ट किसी काम का नहीं। लोगों को अलग अलग वक्त पर अलग अलग चीज़ों की ज़रूरतें पड़ती है। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। कुछ साल पहले उत्तराखंड में बादल फटने की वजह से बाढ़ आई थी। लोग पहाड़ों पर भगवान के दर्शन के लिए गए थे, लेकिन बाढ़ की वजह से वापस आने के रास्ते बंद हो गए थे। पहाड़ों पर जो दुकानें थीं वहां पर खाने पीने के सामानों की कीमत पांच गुना हो गई। फिर भी लोग उसे खरीद कर खा रहे थे क्योंकि उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। कुछ लोग खाने के लिए अपने गहने भी दे आ रहे थे। इस उदाहरण को आप पॉजिटिव तरीके से लें। इसका मतलब यह नहीं कि आप लोगों की बेबसी का फायदा उठाएं। इसका मतलब है कि आप लोगों की उन जरूरतों को पहचान कर प्रोडक्ट बनाएं जिसके लिए वो हंसी खुशी आपको पैसे दें। लेकिन लोगों की जरूरतें क्या हैं? इसका जवाब हार्वर्ड के प्रोफेसर नितिन नोहरिया, नितिन नोहरिया और पॉल लॉरेंस, पॉल लॉरेंस ने दिया है।
लोगों की चार जरूरतें हो सकती हैं। एक, चीजों को इकट्ठा करने की ख्वाहिश। फेसबुक और ट्विटर पर लोग लाइक्स, कमेंट्स और फॉलोअर्स इकट्ठा करते हैं। कुछ लोगों को स्टैंप और दूसरी पुरानी चीजें इकट्ठा करने का शौक होता है। रिटेलर्स और बिजनेस ब्रोकरेज इन जरूरतों का ख्याल रखते हैं। दो, खुद को अच्छा दिखाने की ख्वाहिश। आज हर कोई अच्छे कपड़े, अच्छी गाड़ियां, परफ्यूम और क्रीम लगाकर अच्छा दिखने की कोशिश करता है जिससे लोग उनकी तरफ आकर्षित हो सके और वे अच्छे दिख सकें। कॉस्मेटिक कंपनियां, परफ्यूम कंपनियां और क्लॉथ इंडस्ट्रीज जैसी दूसरी कंपनियां इन जरूरतों का ख्याल रखती हैं। तीन, हर किसी के अंदर कुछ जानने की जिज्ञासा होती है। हमारा मन हमेशा कुछ नया जानने या देखने को करता है। यूट्यूब इस जरूरत को पूरा करता है। चार, हर किसी को सेफ रहना पसंद है। इसलिए आज मोबाइल और कंप्यूटर सिक्योरिटी ऐप्स मार्केट में बढ़ते जा रहे हैं और सीसीटीवी कैमरा और सिक्योरिटी सिस्टम का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। कंक्लूजन दोस्तों, आपको आज का हमारा यह the personal MBA book summary in Hindi, क्या आपको भी बिजनेस करना है? पार्ट वन कैसा लगा? क्या भी बिजनेस शुरू करने वाले हैं या बिजनेस शुरू कर दिया है? मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और इस the personal MBA book summary in Hindi, क्या आपको भी बिजनेस करना है? पार्ट वन को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग बुक समरीज और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल your books को सब्सक्राइब करें। अगर आप अपनी किसी पसंदीदा बुक की समरी सुनना चाहते हैं तो उस बुक का नाम हमें जरूर बताएं। मैं जल्द ही आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका समय शुभ हो।